So hello everyone, this is me Satyansh Sharma और आज की वीडियो में हम बात कर रहे होंगे उन जेईई मेंस टॉपिक्स की जो एडवांस में नहीं पूछे जाते या लगभग ना के बराबर एक आध क्वेश्चन जो पिछले दस सालों में आए हुए हैं एडवांस में। जेईई मेंस के एक्सक्लूसिव टॉपिक्स हैं बेसिकली ये। जेईई मेंस में इनका एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली फिक्स रहता है, कभी-कभी किसी किसी टॉपिक से दो से तीन क्वेश्चन भी आ जाते हैं। तो इसकी रिक्वेस्ट आई थी मेरे को पिछली वीडियो जो मैंने बनाई थी how to score 99 percentile in physics, तो रिक्वेस्ट आई थी कि भैया जेईई मेंस एक्सक्लूसिव टॉपिक्स पे वीडियो बना दीजिए। तो PHYSICS, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों की आज बात करने वाले हैं। ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं होगी, मैं तुम लोग को बस टॉपिक्स बताऊंगा और सब टॉपिक्स थोड़े बहुत बता दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले PHYSICS से स्टार्ट करें तो सेमीकंडक्टर, सेमीकंडक्टर में तुम्हारा ट्रांजिस्टर वाला पार्ट हो गया, जंक्शन डायोड हो गया, फिर कम्युनिकेशन सिस्टम में मैं बता दिया था एरिया वाला पार्ट हो गया, रेंज ऑफ टावर्स वाला पार्ट हो गया। Third is E M waves. E M waves में जो भी तुम्हारी इंफ्रारेड वेव्स होती हैं, वो जो एक टेबल बनी है एनसीईआरटी में और किस वेव का कौन सा सोर्स है या कैसे डिटेक्ट किया जाता है उनको, क्या वेवलेंथ की रेंज रहती है, एक बार पूछ लिया गया था तो चांसेस हैं कि उसको फिर से पूछ सकते हैं। Fourth damped oscillation. Damped oscillation में A equal to A naught e to the power minus B T by two M वाली जो इक्वेशन रहती है उसी के ऊपर जनरली क्वेश्चन बेस्ड रहते हैं, तो उसको अच्छे से देख लेना। Damped oscillation S H M वाले चैप्टर में भी रहता है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन वाले चैप्टर में भी, ए सी, ए सी में रहता है शायद, ऑल्टरनेटिंग करंट में। फिफ्थ मैग्नेटिज्म। मैग्नेटिज्म में अर्थ वाला मैग्नेटिज्म का जो चैप्टर है वो, जिसमें ferromagnetism, paramagnetism, diamagnetism, Curie's law, susceptibility, magnetic permeability जो B equal to X H करके जो भी होता है वो देख लेना। Sixth is diffraction plus polarization. Polarization में जो तुम्हारा लॉ रहता है मैलस लॉ, और जो लाइट पास करते हो तुम एक पोलराइजर से तो उसकी इंटेंसिटी पे क्या फ़र्क पड़ता है। पहली बार पास करोगे तो आई not by two हो जाएगी, दूसरी बार पास करोगे तो फिर चेंज हो जाएगी, वो देख लेना। डिफ्रैक्शन में क्या कंडीशंस रहती हैं डिफ्रैक्शन डिफ्रैक्शन की पता होना चाहिए। फर्स्ट मैक्सिमा किस लेंथ पे आता है और फर्स्ट सेंटर मैक्सिमा का जो विड्थ रहता है वो कितना रहता है वो देख लेना। Seventh is optical instruments. Optical instruments में जनरली वो जो तुम्हारा कंपाउंड माइक्रोस्कोप होता है उसी के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि वो थोड़ा सा ज़्यादा टफ रहता है। तो इसके लिए तुम ट्यूब लेंथ ट्यूब लेंथ इंपॉर्टेंट रहता है। तुम हर माइक्रोस्कोप टेलीस्कोप की ट्यूब लेंथ पढ़ के जाना। ट्यूब लेंथ के अलावा इमेज डिस्टेंस वगैरह थोड़ा बहुत आना चाहिए, मेन ट्यूब लेंथ से काम हो जाता है। केमिस्ट्री से केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। बायोमोलिक्यूल्स एंड पॉलीमर्स, बायोमोलिक्यूल्स में जेईई एडवांस में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं, फॉर एग्जांपल विटामिन्स हो गया, उनके ऊपर क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। हर विटामिन का क्या सोर्स होता है, क्या फंक्शन होता है, तुम्हें मालूम होना चाहिए। पॉलीमर्स तो पूरा जेईई मेंस बेस्ड है। टाइप्स ऑफ पॉलीमर्स क्या होते हैं, उन टाइप्स ऑफ पॉलीमर्स के एग्जाम्पल्स क्या क्या होते हैं, और जो एक रहता है कि नियोप्रीन, हर मतलब जो भी पॉलीमर बन रहा है उसके जो पार्ट्स हैं जिसकी वजह से वो बन रहा है, दो पार्ट्स रहते हैं, वो पता होना चाहिए तुम्हें। थर्ड इज एनवायरमेंटल केमिस्ट्री, इसमें बीओडी वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, एसिड रेन वाटर वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, और इसके अलावा तो ऐसा कुछ इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, उसी पे क्वेश्चन पूछा जाता है। एक टेबल भी दे रखी है कि किस एलिमेंट का कितना परसेंट तुम यूज़ करोगे तो वो सेफ रहेगा ड्रिंकिंग वाटर में शायद, तो वो देख लेना टेबल, क्योंकि उस पर एक बार क्वेश्चन पूछ लिया गया है 2019 जेईई मेंस में। Fourth is hydrogen and its compounds, H two O two को छोड़ के बाकी सारी चीज़ें जेईई मेंस के लिए हैं। जेईई एडवांस में एच टू ओ टू पे क्वेश्चन आ चुके हैं, तो एच टू ओ टू के अलावा बाकी सब जेईई मेंस वाला है। क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एनालिसिस, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली न्यूमेरिकल वाले पार्ट में जो तुम्हारे ड्यूमास मेथड है, जेल्डॉल मेथड है और केरियस मेथड है, इन पे बेस्ड क्वेश्चंस आते ही आते हैं। डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड आएंगे, तुमको कंपाउंड का मास दे रखा होगा और जो भी एलिमेंट बन रहा है उसका मास दे रखा होगा, डायरेक्ट फार्मूला याद करके जाओगे क्वेश्चन हो जाएगा। लेकिन जेल्डॉल मेथड वाला एक बार कॉन्सेप्ट पढ़ लेना, पढ़ लेना कि वो कैसे रिजाइव क्या डेराइव होता है। क्वालिटेटिव में जो distillation, fractional distillation, chromatography and previous year अगर तुम देखोगे तो उसमें मतलब Previous Year से एनालाइज करोगे तो बेटर रहेगा। इन दो चैप्टर्स में मैं यही सजेस्ट करूंगा, Previous Year देख लो। हाँ तुमसे क्वेश्चंस नहीं बनेंगे, उन क्वेश्चंस को अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लो जो मैंने काम किया था, ठीक है। वैसे एनसीईआरटी पढ़ोगे तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट तुम्हें अपने आप याद आ जाएंगे। Sixth is F block. F block अगर तुम थ्योरेटिकली बात करो तो जेईई एडवांस के सिलेबस में भी मेंशन है, बट इससे क्वेश्चन कम ही आते हैं, तो एफ ब्लॉक चलता है। सरफेस केमिस्ट्री भी जेईई एडवांस के सिलेबस में मेंशन है और क्वेश्चन भी आते हैं, लेकिन अब सरफेस केमिस्ट्री में कुछ पार्ट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल लायोफोबिक हो गया, लायोफिलिक हो गया, मैक्रोमोलिक्यूलर कोलॉइड्स हो गए, इन पे जो क्वेश्चंस रहते हैं जेईई मेंस में ही आते हैं, जेईई एडवांस में नहीं पूछे जाते। या वो जो हो जाता है तुम्हारा कोगुलेशन वाला जो हो जाता है कि ए जी आई में के I add कर रहे हैं, कॉमन आयन टाइप का, वो देख लेना। मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में कम ही चैप्टर्स रहते हैं जेईई मेंस एक्सक्लूसिव में, सबसे ज़्यादा केमिस्ट्री में ही होते हैं। मैथ्स में मैथमेटिकल रीजनिंग तुम्हारा एक चैप्टर है, इससे पहले एक मैथमेटिकल इंडक्शन चैप्टर आता है, वो मैंने नहीं इंक्लूड किया है क्योंकि उसका ज़्यादातर प्रूफ बेस्ड ही रहता है, तो वो जनरली ऑब्जेक्टिव्स में नहीं उसको कन्वर्ट किया जा सकता है। बट मैथमेटिकल रीजनिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ट्रुथ टेबल मैंने ऑलरेडी बता रखा है। स्टैटिस्टिक्स के सारे फॉर्मूले तुम्हें याद होने चाहिए। वेरिएंस कैसे निकालते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन, इसमें कैलकुलेशन तुम्हारी फास्ट होनी चाहिए, क्योंकि अगर कैलकुलेशन तुम्हारी फास्ट नहीं है तो स्क्वायर रूट अंडर रूट करने में तुम्हें टाइम लग जाएगा, और इसमें टाइम बचा सकते हो। लेकिन तुम heights and distances, heights and distances में angle of elevation, angle of depression, अगर एक टावर से दूसरे टावर की हाइट पे देख रहे हैं तो क्या लेंथ है, बेस की लेंथ, दोनों टावर के बीच में क्या क्या डिस्टेंस है, ये सब पता होना चाहिए।
Fourth is random variable binomial distribution probability, जो क्लास ट्वेल्थ की, की बात करूं अगर मैं तो प्रोबेबिलिटी के एंड में ये दिया हुआ है, रैंडम वेरिएबल बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह ये सब चैप्टर दिए हुए हैं, इनको एक बार गो थ्रू कर लेना। वैसे चांस कम है कि JEE Mains में पूछे जाए, बट तुम अपनी तरफ से उसको छोड़ के मत जाना। Fifth is fifth and the last is sets and relation. Sets and relation से वैसे बहुत कम क्वेश्चन आते हैं, सेट से तो शायद ही कोई क्वेश्चन आ जाए। हाँ, लेकिन अगर वो नंबर ऑफ इंजेक्टिव फंक्शंस वगैरह कभी-कभी इंक्लूड कर देते हैं, सेट्स में इंक्लूड कर देते हैं कुछ लोग, कुछ लोग फंक्शंस में करते हैं, लेकिन तुम वो फॉर्मूलेज याद करके जाना। So that's were the JEE Mains exclusive topics. I hope तुम्हें समझ आ गया होगा। So thank you.